Welcome students, let's start to the next topic. जैसा कि अपने पिछले क्लास में मैंने आपको सर्किल के बारे में एक्सप्लेन किया था, ठीक है, तो अब आपके आपको एक्सप्लेन करने जा रहा हूँ Point and line segment के बारे में, ठीक है। Point क्या होता है और Line segments क्या होता है ये मैं आपको यहाँ पे एक्सप्लेन करूँगा। इसको एक्सप्लेन करने से पहले मैं आपको बता दूँ कि पॉइंट्स, कॉर्नर्स और वर्टेक्स, मैंने अपने पिछले क्लास में भी आपको बताया था वर्टेक्स, पॉइंट्स एंड कॉर्नर के बारे में, ठीक है। अब जो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे क्या है, एक क्यूबॉइड फॉर्मेट है। अब इसमें सारे पॉइंट्स आपको यहाँ पे बताए गए हैं, ठीक है ना। यहाँ पे देखिए कॉर्नर जितने भी आप देख रहे हो ना पॉइंट्स, जहाँ पे दो लाइनें मिल रही हैं उनको Point बोला गया, ठीक है। यहाँ पे देखिए लिखा है a cuboid it has four eight vertices, each vertex gives us an idea of point. Eight vertices है, वही वर्टिसेस आपको जो है दो लाइनें जिस Point पे मिल रही हैं वो वर्टेक्स कहलाता है आपका, ठीक है। आपने पढ़ा था अपने पिछले में उसमें। अब यहाँ पे vertex of a cone also represents a point. Vertex जो होता है किसी कोन का, अब ये कोन है, इस कोन का वर्टेक्स क्या रिप्रेजेंट्स कर रहा है, एक Point रिप्रेजेंट कर रहा है, ठीक है। इसका भी वर्टेक्स क्या कर रहा है, एक Point को रिप्रेजेंट कर रहा है, ठीक है ना। उसी Point को आप जो पॉइंट्स पे क्या बन रहा है, कॉर्नर बन रहा है, ठीक है। उसी Point पे कॉर्नर बन रहा है। ये कॉर्नर आपका यही तो है, ये कॉर्नर है जहाँ पे ये दो लाइनें आपस में मिल रही तो ये कॉर्नर ही कहलाएगा, ठीक है। तो ये जो वर्टेक्स है वो हमें बताता है कि वो वहाँ पे वो पॉइंट्स हैं और वहीं पे एक कॉर्नर भी मिलेगा आपको जहाँ पे वर्टेक्स होंगे, ठीक है, जहाँ दो लाइनें मिलेंगी। अगर वो लाइन नहीं मिलती है जैसे कि आपका सर्किल के शेप में, तो आपके वहाँ पे कॉर्नर नहीं बनता है, ठीक है, वर्टेक्स नहीं बनते, पॉइंट्स नहीं बनते हैं, ठीक है ना। तो ये आपको समझना है कि जहाँ पे दो या अधिक लाइन, तो दो या दो से अधिक लाइनें मिलती हैं वहाँ पे पॉइंट्स, उस, उस बिंदु को Point बोलते हैं, ठीक है ना। जैसे अगर कोई मैं यहाँ पे एग्जांपल ले लूँ और आपको यहाँ पे जैसे ये पॉइंट्स है, ठीक है ना, अब मैं एक शेप यहाँ पे ड्रॉ कर लूँ ऐसे, ठीक है, ये एक मैंने शेप ड्रॉ कर लिया यहाँ पे, ठीक है, ये कोई लाइन नहीं है, ये मैंने एक शेप ड्रॉ कर लिया। तो देखिए यहाँ पे इस Point पे कितनी लाइन्स मिल रही हैं, वन टू एंड थ्री, ये भी पॉइंट्स है, Point है, ये भी Point है, ये भी Point है, यहाँ पे दो लाइनें मिल रही हैं, ये भी Point है, यहाँ दो लाइनें मिल रही हैं, ये भी Point है, ठीक है। तो one two three four, four points इसमें हो गई, ठीक है, one two three four, four point. अगर हम इसको ऐसे शेप बना लें, ठीक है, और यहाँ पे कर ले। अब यहाँ देखिए ये इस Point पे कितनी लाइनें मिल रही हैं, one two three four five, ठीक है, ये भी Point है। यहाँ पे देखिए दो लाइनें मिल रही, ये भी Point है। यहाँ पे दो लाइनें मिल रही, ये भी Point है, ये भी Point है, ये भी Point है, ये भी Point है। तो one two three four five six, six point है इसमें। जबकि इस Point पे कितनी लाइनें मिल रही हैं, सिक्स। बाकी पे किस पे मिल रही, कितनी मिल रही हैं, दो, ठीक है ना। देखिए वन, इसमें भी दो लाइनें मिल रही हैं, इसमें भी, इसमें आपको थ्री लाइनें मिल जा रही हैं, वन टू एंड ये थ्री, थ्री लाइनें ये, ठीक है। इस पर भी आपको थ्री मिल रही हैं, वन टू एंड थ्री, इस पर वन टू एंड थ्री, इस पर बाकी पे टू टू, ठीक है ना। तो ये काउंट आप खुद कर, करिएगा। देखिए यहाँ पे वन टू थ्री मैंने काउंट करके आपको बता दिया। तो इस पर थ्री लाइनें मिल रही है, इस पर टू लाइन मिल रही है, इस पर भी टू लाइन मिल रही है, इस पर सिक्स लाइनें मिल रही हैं। तो जहाँ पे दो या अधिक लाइन मिलती हैं उसको हम कहते हैं पॉइंट्स। अब क्या दो से अधिक ही होगा तो भी पॉइंट्स होगा। देखिए एक ये लाइन, ठीक है ना, यहाँ से। अब ये क्या है, अब ये आपको पॉइंट्स, ये भी कहे आपको होगा कि ये पॉइंट्स हैं, ठीक है ना, ये इसके दो पॉइंट्स हैं। अब इस पर अगर ड्रॉ करते हैं ना तब इसको कहेंगे, चलिए यहाँ पे जो है वर्टेक्स है, दो वन टू दो वर्टेक्स है। जब हम कहते हैं ना कि दो Point बनाओ, आप एक दो Point ले लो, ठीक है, वन एंड टू, ठीक है। अब इसको जो है दोनों को मिला दो, ठीक है। तो इस तरीके से हम काउंट करते हैं कि जो है वर्टेक्स जो होता है, वर्टेक्स का मतलब होता है जहाँ दो लाइनें मिलती हों, दो या दो से अधिक लाइनें मिलती हों, ठीक है। और वही वर्टेक्स शो करते हैं पॉइंट्स को। अब जो Point होता है, जैसे इस केस में मैं आपको बता दूं, जो Point होता है, अब Point की कोई लेंथ नहीं होती है। Point मीन्स Point, ये आपका एक Point है, इसकी कोई लेंथ या ब्रीथ या हाइट नहीं होती है। जैसे मैंने आपको इस लाइन के केस में बताया ना, अब यहाँ पे सिंगल लाइन है एक, लेकिन टू पॉइंट्स हम कहते हैं, one and two, two points बोलते हैं। लेकिन यहाँ पे वर्टेक्स नहीं बोलते हैं, यहाँ पे वर्टेक्स नहीं बोलेंगे, ठीक है ना। यहाँ पे वर्टेक्स बोले, यहाँ कॉर्नर भी नहीं बोलेंगे, ठीक है। जब वर्टेक्स बनाते हैं, जब एक से अधिक लाइन, अब ये इस Point से हमारी एक लाइन और बन गई, ठीक है। अब ये हो गया वन वर्टेक्स और एक वन कॉर्नर, ये कॉर्नर बना ना इसका कौन, तो वन बोला वन कॉर्नर। तो पॉइंट्स, वर्टेक्स और कॉर्नर को बहुत अच्छे से समझ लीजिए। पॉइंट्स की कोई लेंथ या ब्रीथ या हाइट नहीं होती है। ये Point एक Point है, Point, ये Point ही है, ठीक है, एक बिंदु है।
One point, two point, three point, ठीक है। अब इस थ्री पॉइंट्स को हम मिलाकर कोई बनाते तो हम अगर इसके हम कई पॉइंट से मिलकर one two three four five six seven eight से पॉइंट्स मिलकर हम कह सकते हैं कि पूरी एक लाइन बनी हुई है, ठीक है। लेकिन जब हम मेज़र करते हैं, सपोज करो हमने इसको कह दिया थ्री सेंटीमीटर है और इसको कह दिया टू सेंटीमीटर है और इस यहाँ, यहाँ से लेकर यहाँ तक का मैंने बताया, तो हम कहते हैं कि one two three, three points है इसमें, ठीक है। तो ये हम या तो कह सकते हैं कई पॉइंट से मिलकर बना हुआ ये लाइन है, लेकिन हम मेज़र जब करेंगे ना, Mathematics में मेज़र जब करेंगे तो हम कहेंगे जैसे इसको हम मान लो कि ए से हमने इसको इंडिकेट कर दिया, इसको बी से इंडिकेट कर दिया, इसको सी से इंडिकेट कर दिया, तो हमने कहेंगे point A to B, the length of point A to B is three centimetre and B to C is two centimetre. अब ए से बी तक की जो हमारी लेंथ है वो कितनी, कितनी है, तो यहाँ दो पॉइंट्स के बारे में बता रहे हैं, ए एंड बी, ये दो पॉइंट्स के बारे में बता रहे हैं, ठीक है। अब क्या ये वर्टेक्स कह सकते हैं इसको? ये वर्टेक्स नहीं है। जब आप इस पर कोई दूसरा लाइन ड्रॉ करोगे ना, ये जैसे ये, अब ये जो Point आपका बन रहा है ये भी एक Point है, लेकिन जो ये Point बन रहा है ये कहलाएगा आपका वर्टेक्स, और ये जो आपके वर्टेक्स पे और जो बन रहा है ना इसको कहेंगे कॉर्नर, ठीक है। क्या कहलाएंगे, कहलाएगा ये कॉर्नर। मैं लिख देता हूँ। तो Point, वर्टेक्स एंड कॉर्नर, ये आपको क्लियर हो गया होगा, ठीक है। अभी तक जो मैंने आपको पिछले अपनी क्लास में बताया था, ठीक है, तो ईजिली आपको बताया था कि आप Point को, अ, वर्टेक्स या कॉर्नर कह सकते हो, ठीक है। लेकिन अब आप आगे बढ़ रहे हो, डिटेल में बढ़ रहे हो, अब मैं आपको इसको डिटेल में आपको यहाँ पे मैं बता भी दिया मैंने आपको कि अभी जब सवाल आपके आगे आएंगे ना तो ये कन्फ्यूज़न आपके दिमाग में नहीं रहनी चाहिए, ठीक है, कि Point और वर्टेक्स और कॉर्नर क्या है। हमने आपको बताया ना कि जब वॉल के पीछे आप छुपते हो, मैंने अपने पिछले क्लासेस में बताया, जब किसी वॉल के पीछे तो वहाँ क्या होता है, दो वॉल्स जहाँ पे मिल रही होती हैं, दो साइड की वॉल्स, उसी को, को तो आपको बोलते हैं कॉर्नर में छुप जाओ, इसी को वर्टेक्स बोल दिया। लेकिन पॉइंट्स के केस में मैंने बताया था इसको हम पॉइंट्स बोल सकते हैं क्योंकि यहाँ लाइनें मिल रही हैं, ये Point है, ठीक है। लेकिन एक सिंगल लाइन में भी पॉइंट्स होती हैं, ठीक है। इसकी कोई, जैसे मैंने अभी बताया कि कोई इसकी लेंथ, विड्थ, ब्रीथ या हाइट नहीं होती है, ठीक है, सिंगल बिंदु है, Point मतलब Point, ठीक। तो कंफ्यूज मत होइएगा वर्टेक्स, पॉइंट्स और कॉर्नर्स में, ठीक है। अब आते हैं Line segments. ये हो गया Point, हमने इस, किसके बारे में अभी तक बत-, कहते हैं डिस्कस किया है, Point के बारे में। Point क्या होता है, ठीक है। No length, no breadth, and no thickness या कह दो हाइट, जो भी कह लो, ठीक है। Point की कोई ब्रीथ, लेंथ या हाइट नहीं हो सकती है। तो अब जो है आते हैं Line segment. Line segment क्या होता है? अब सपोज करो कि हमने ये जो है Point है और एक दूसरा Point हमने यहाँ ले लिया, ठीक है, और अपने स्केल से इसके उस पर ड्रॉ कर लिया, ठीक है। तो हमें क्या मिलेगा, ये एक यहाँ पे लाइन खींची। अब इसको मेजर किया थ्री पॉइंट से मान लो फाइव सेंटीमीटर मैंने एक लाइन खींच दी। ये जो आपका जो दूरी है ना, इसको मान लो ए और इसे मान लो बी, तो ए और बी के बीच की दूरी जो कहलाती है वो Line segment कहलाती है, ठीक है ना। इसे Line segment बोलते हैं। ए टू बी जो हमने लाइन खींचा है वो Line segment कहलाता है। जैसे कि आप देख सकते हो यहाँ पे एक ये Line segment और ये एक ये Line segment दोनों आपस में मिल रहे हैं यहाँ सी पर, डी सी ए बी के सी Point पे मिल रहे हैं, ठीक है ना। इसको ऐसे करते हैं। तो और डिटेल में हम अपने नेक्स्ट क्लास में इसको स्टडी करेंगे, ठीक है। Line segment को और डिटेल में मैं बताऊंगा आपको नेक्स्ट क्लास में। तो मिलते हैं आपसे नेक्स्ट क्लास में, ठीक है स्टूडेंट्स, thank you.